सबस्दと Сनेम शनेम ।ुम ये क्या कर रही हो। पूरी नजरो के बारे में मत भूलना। इसका क्या कनेक्शन है जेजे ? अरे क्यों क्यों ? तुम नहीं चान्ती ? मेरे साथ गेम्स मत खृलो, सनेम ये लो उके जेजे, उके अरे तुम अपने काम पे जायं दो इदर आओ, इदर आओ, इदर आओ, सब लोग तुम्हें घूर घूर के देख रहे हैं, तुम्हें दिखाई नहीं दिदा, तुम यह सर्फ मिस्टर जान के लिए कर रही हो है न, वो यहां नहीं आये है, जान, मुझे उनमें कोई इंटरेस्ट नहीं है, वो कैसे, मेरा मतलब ह कोई माइने नहीं रखते, मुझे इंटरेस्ट नहीं है, मुझे कोई इंटरेस्ट नहीं है, और बिल्कुल भी नहीं है, तुम कहो और देखो, मिस्टर जान, मिस्टर जान, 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 जरूरी सामान यहां रह गया है, इसलिए मैं उसे लेने आई हूँ, यहां से बाद, अच्छा सामान, मिस्टर जान, मैं इंफ्ल्यूएंस नहीं हूँ, बिल्कुल भी नहीं, मिस्टर जान आ रहे हैं, सनेम, ओ, सॉरी मिस्टर जान, वाँ, अरे, खुदको संभाळو, सने, तुम यहां सामान लेने आई हो, अपना सामान लो और निकलो यहां से, मेरी तरफ ऐसे क्यो देख रही हो, जल्दी से अपना सामान, लो, निकलो, चलो, कितने पुशी हो जेजी, वैसे मेरा कुछ सामान मिस्टर जान की रूम में भी रा गया है, मैं उसे लेकर आती हूँ तुम लोग काम करो हलो मिस्टर जान हलो मिस्टर जान, कैसे आफ? वैसे मेरा यहां कुछ जरूरी सामान रह गया है, मैं आपका माइन लेने आई हूँ ओ, माफ करना, मैं कुछ चीज़े लेने आई हूँ ओ, गॉड, ब्रीद नहीं, मैंने वो स्वालो कर दिया, मैं तुम पर कॉंसेंट्रेट नहीं कर पाए क्या मेरा कोई सामान छूट गया है यहां? हाँ, हो सकता है, क्यों नहीं? जरूर तुम्हारा पर्फ्यूम मुझे लगता है कि मैंने पर्फ्यूम कुछ जादा ही लगा दिया है, अगर आपको तकलीफ हो रही है तो मैं खिडकी खोल दू बाहर, बाहर ठंड है, उसे मत खोलो, ठीक है? नहीं जहान मैं आपको डिस्टर्ब नहीं करना चाहती तो मैं पता है क्यों, वज़े जानोगी तुम, मुझे लगता है कि मुझे सर्दी हो गई है, कफ हो गया है, तुम समझ सकती हो ना, इस वज़े से मुझे स्मेल नहीं आ रही है मेरा नाग बंद हो गया है और कुछ ज़्यादा फील नहीं हो रहा ओ, ऐसी बात है मैं बस सेंस कर पा रहा हूँ आजकल लोग बिमार है, एपिडेमिक, वाइरस के वज़े से शायद ओके, तो अब मैं चाहती हूँ काम करने तुम्हारा सामान सॉरी वैसे आज, तुम काफी अलग लग रही हो, काफी डिफरिंट हाँ मैं करेक्ट वर्ड नहीं ढून पा रहा हूँ तुड़ा असर्टिव, मतलब मैं नहीं चाहते हैं, तुम कुछ गलट सोचो पर कुछ अलग, तुम कुछ अलग, कैसे? नहीं कुछ अलग से ही लग रही हो अलग? आप भी अलग लग लग रहे है अप पहले ऐसे नॉट नहीं बानते थे अग्शली, लोग कहते हैं कि मुछ पर जश्ट है हाँ, और वो ओर्नामेंट्स, वो सारे गालक्सी, स्टार्स बहुत अच्छे लग रहे है आप पर येप, और मेरा बेल्ट हाँ, वैसे आपका वो अलबिट्रोस का टाटू उसका क्या हुआ वो वही है या फिर उड़ गया वहां से अगर वो उड़ भी गया तो वो वापस आ जाएगा वो उसके मालिक को जानता है नहीं, नहीं वो नहीं उड़ेगा वैसे मैं उमिद करती हूँ कि आप इन सारे और्नामेंट्स में कमफर्टेबल तो है वैसे मैं इसलिए कह रही हूँ क्योंकि मैं आपकी क्यार करती हूँ और आप अभी बच्चे थोड़ी है मैं वही आदमी हूँ, जिसे तुम जानती हैं मैं वही हूँ, तुम बदल गई हूँ देखो, बाहर देखो, बर्फ गिर रही है और मौसम कितना धंडा हो रखा और तुमने देखो क्या ड्रेस पेंट रही है मेरा मतलब इस वेदर में कौन ऐसी ड्रेस पेंटा है तोड़ा जी इवह नहीं वैसे तुम्हें सर्दी हो जाएगी, मैं इसके लिए कह रहा हूँ अहां, मैं समझ गई, मैं बस आपको वान कर रही थी दोस्ती के नाते, और कुछ नहीं तांक यू, माइ फ्रेंड क्या तुम्हें वो सामान मिलगा जो तुम डूल रही है हां, वो मुझे मिल गया ये रहा वो, ये है मेरा पैंसिल वाला दिल वेरी गूड इस पैंसिल के पास अपना खुद का दिल भी है मेरी तूट गई है मैं मेरी दे सकती है मेरी पैंसिल, मैं आपको दे सकती है आप मना कर रहे हैं ओके सी यू सिर्फ फॉर शॉर्ट टाइब वैसे वो फाइल है फाइल्स फाइल्स हाँ मैं अभी देखती हूँ वो वही है रुको मुझे लेने दो मेरा लेटिस्ट काम है पर हमें आपको एडवाइस देरे हूँ कि आप अपने टाटू चेक कर लीजिये कितना हैंसम मैं तो फोकस ही नहीं कर पाई क्या है यार उसने क्या ही किया वो एक आर ग्लास जैसी है सनेम सनेम क्या तुम ठीक हो ठीक हूँ क्या तुम दर्वाजा ओपन करोगी मैं शायद तुम्हें हेल्प कर सकोंगी प्लीज नहीं बस एक सगेन इसे पकड़ो प्लीज सनेम ये सब क्या है क्या तुम ये सब क्या कर रही हो मैंने चेंज कर लिया और उसी ड्रिस में थोड़ी खूंगती मतलब यहां इतने सारे लोग आते है इतनी मीटिंग्स होती है मैं उस ड्रिस पर थोड़ी रहूंगी और अब तुम मुझे इंसेस्ट मत करना मुझे मेरे काम पर जाना है इसे दो मैं अपना काम करने जा रही हूँ उपरवाला तुम्हारी हेल्प कर रहे है अब मैं क्या कहूं सनेम क्या कहूं लैला मिस्ट एमरे मैं उस बुक के बारे में बात करने आया हूँ जो फिकरी हरी का डिजाइन करेगी तुम्हारे लिए हाँ हाँ जरूर मैं आपकी मदद कर सकती हूँ अब तो कॉंट्राइट बनी जाएगा वैसे कुछ डीटेल्स है ये किट ने मुझे तुम्हारे पास बेजाए अगर कॉंट्राक्स से रिलेटर है तो मैं आपके लॉयर से बात करती हूँ नहीं नहीं बात बजट की है ये तो फाइनन्स डिपार्टमेंट की बात है ना लैला या शायद मुझे तुम्हें मिस्ट लैला बुलाना चाहिए या तुम्हें जैसा ठीक लगे नो नीड मिस्ट लैला ही कहते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं आप जैसा चाहे वैसा कर सकते हैं विश इस तो मेरी बहुत सारी है क्या कहा? मुझे यह लगता है कि मुझे वो काम बिल्कुल नहीं करना चाहिए जो मैं चाहता हूँ हाँ बजट वो मैं एक्जामन कर चुकी हूँ उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है मुझे लगता है उसमें प्रॉब्लम है वो काफी कॉम्प्लिकेरट है इसलिमें तुमारे पासा है वो एक्चुली मिस्टर जान और मिस्स पॉलिन के दोस्ती के नाम अरेंज किया गया है हाँ बिल्कुल हमने उस बारे में भी बहुत कुछ सोचा है पर अब ये एक प्रोफेशनल काम बन गया है हमें कुछ चीजों को सुलजाना होगा इस काम को पूरा करना अब सबसे ज़्यादा जरूरी बन चुका है लैला जरूरी? मुझे नहीं लगता इसकी कोई जरूरत है मिस्टर एमरे हम एक नए पब्लिक शिंग हाउस में है इसलिए हमारा बजट भी काफी लिमिटेड है मिस्टर जान ही फोटोज लेने वाले हैं पर बाद में उनकी अपनी मर्जी से मैं साफ साफ आपको बता रही हूँ कि वो खुद हमारे आर्ड डिरेक्टर बनना चाहते थे और हमारे राइटर ऐसे इंसान के साथ काम करना चाहती थी जिस पर वो सबसे ज़्यादा भरोसा करती है इसलिए हमने इसे अप्रूफ किया है मिस्ट एम्रे और हम यही कर सकते थे मिस्ट एम्रे लैला हमें इतना फॉर्मल होने की ज़रूरत नहीं है मैं तुमसे बागिन नहीं करना चाहता पर हमारा बजट इतना ही है मिस्ट एम्रे मिस्ट दैनिस नहीं प्राइज एक्सेप्ट की है सिर्फ मिस्ट जान के वज़े से उनकी आपस में बन नहीं रही थी तो आपकी कंपनी फिकरी हरीका ने इस पर आपजेक्ट नहीं करना चाहिए अब सब कुछ क्लियर है, समझे आप क्या आपको और कोई सवाल पूछने है तो आप पूछ सकते हैं नहीं तो नहीं लेना है गुट पाई गुट, have a nice day मैं सच कह रही हूँ जान ये वाकई में बहुत अच्छा कुकिंग आर्ट वक्शॉप रहेगा मेरी दोस्त ने मुझे इस बारे में बताए और मैं एक मिनट में राजी हो गई थी क्योंकि मैं इन सब में बहुत इंट्रेस रखती हूँ और तो और नेटवर्क बनाने के लिए ये बहुत अच्छा है काफी स्कोप है इसमें जान और तो और जान वहाँ पर बहुत फेमस शेफ आएंगे ये आसम है सच में परफेक्ट जान पर मैंने एक और चीज कर ली है मैंने उस लिस्ट में तुम्हारा भी नाम लिख दिया है तुम मेरे साथ आओगे तो तुम दुनों साथ में कहां जा रहे हो बताओ उसी वर्क्शॉप में जिसके बारे में मैंने आपसे कल रात में बात की थी लेकिन लगता है जान को इसमें इंट्रेस्ट ही नहीं है आँ, क्यों? मुझे अच्छे से देखो मॉम क्या मैं ऐसा देखता हूँ कि मुझे इन सब चीज़ों में इंट्रेस्ट है? पर तुम बहुत अच्छा खाना बनाते हो और ये बाद तुम जानते हो, है न? हाँ, मैं यही तो कह रही हूँ, देखो जान, तुम्हें खाना बनाना पसंद है, है न? तो तुम्हारे लिए ये तो अच्छा प्लेटपॉर्म है, तुम कितने सारे लोगों को इंस्पायर कर सकते हो, जान, और तो और अगर वो तुम्हारे हाथ का खाना खाएंगे तो भूलेंगे नहीं हाँ, तुम इंस्पायर मोटिवेट सब कर पाओगे, ये कावी अच्छा आइडिया है, शर्माओ मत, अगर तुम नहीं जाओगे तो पॉलें को शर्मिंदगी महसूस होगी, तुम्हें उस लिस्ट में रखने के लिए पॉलें को कई दोस्तों को ऐलिमिनेट करना पड़ा ह हाँ, जान, प्लीज मान जाओ ना, प्लीज, मैं गैरेंटी देती हूँ जान, तुम्हें इसमें बहुत मजा आएगा, सच कह रही हूँ सेनम, लेला, श्यूज मी, आपको किसे मिलना है, मैं अपनी बेटियों को डून रही हूँ, माम, और जैनम, मजें, मेरी बच्ची माम, आप यहाँ क्या कर रही है, यह असी खुज़र रही थी, सोचा तुमसे मिल Lo, तुम्हारी माम है, हाँ है लो, क्यों अधिक आप से मिलके अच्छा लगा मुझे मिलके अच्छा लग आसकती हो ना उसके लिय कर आ पको पसंद आ है दुनिया में कुछ भी गंबीर ने हो सकता, चाहे मौती क्यों ना हो, ऐसा काफका ने कहा था ये क्या कह रहे हो तुम, इतने अच्छे महाल में ये डेट की बाते क्यों कर रहे हो भला, ये अच्छा नहीं लगता राइट, अक्सर हम ऐसी बाते करके बैड लग को अट्राइक्ट करते है, सही कहा जहाँ दैथ होती है, वहाँ सारी चीज़े अपना अस्थित्वक हो देती है, ये भी काफका ने कहा था नहीं, मतलब जो काफका ने कहा था, वो ही तो मैं कह रहा हूँ, बागे तो महां बहुत सीरियस हूँ, सीरियसली हाँ, सीरियस होना बहुत इंपोर्टन्ट है, पर हम उस प्रॉपर्टी को खो नहीं सकते, वरना तुम लूजर कहलाओगे, ये ठीक नहीं है हाँ, मौम, आप बिल्कुल सही कह रहे है, आईए, मैं आपको अपना ओफिस दिखाती हूँ नहीं, मुझे बस तुम से मिलना था, अब मैं चलती हूँ और आइचलो, खाना खाते है, हमने चाय पी लिए है, अब खाना खाएंगे तुमारे लिए नहीं है, तो फिर किसके लिए? जवाब देना जरूरी है, क्या? मैं यहां तुम्हें देखने आई थी देख लिया, अब मैं जा रही हूँ, गुडबाए फिर से जरूर आएगा? हाँ, जरूर आउंगी पाए मुझे ऐसा लगा जैसे, मिस आई पर हमारे आजो बाजो मन रहा रही थी, यह वो नहीं हमारी मॉम है, पर हाँ लगता है, उसकी क्लोस फ्रेंड होगी, उसने कुसके लिए बनाया होगा है कि नहीं? चलो, अब मुझे वापस काम पर जाना है, ओके? ओ, ठीक है, मुझे भी वही करना चाहिए, चलो चलते हैं, ठीक है हेलो बेटा ओ, मिसस मेव की बे, आईए, आईए थैंक्यू, जेजे, कैसे हो? मैं बहुत अच्छा हूँ, थैंक्यू, आप यहाँ एक्यून, फूड़ेट की तरह आती हैं, सच में अच्छा, मिसस मेव की बे, आप यहाँ किस लिए आई थी, बताएंगे? मैं यहाँ से मिलने आई थी, और कुछ नहीं, फिक्र मत करो मैं बहुत एक्साइटेट हूँ, मेरे पास एक प्लान है लेकिन अगर प्लान एक औरत बंदी है, तो वो जरूर पूरा होता है अब तो सनेम को वापस हाना ही होगा, मुझे लगता है, वो भी कुछ ऐसा ही चाती है चलो अच्छी बात है, चलो मिसस मेव की बे, वेलकम, वेलकम आई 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 प्लीज, थैंक्यू कैसी हैं आप? यह है सनेम की मॉम, यह है पॉलन हेलो, आप ठीक तो है ना? थैंक्यू क्यों आपको भी इससे बहुत प्रॉब्लम है, सनेम को तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है अलर्जी है हाँ, मुझे पता है, इसका कोई इलाज नहीं है, यह बहुत ही डिफिकल्ट बात है हर साल स्प्रिंग सीजन आने से पहले वैक्सिनेशन करना पड़ता है, इस बार नहीं किया वैसे तो यह काफी सीरिस बिमारी है, लेकिन आप इससे मैनेज कर सकती है चलिए न, हम यहां से चलते हैं, आप यहां बैठी है, अब सब ठीक है न, वैसे मुझे स्टफ ग्रेव लीफ्स की खुश्पू आपके आने से पहले आ गए थी पोलन, तुम्हारे पास खाना बनाने की बुक होगी न, तुम अच्छा खाना बना लेती हो, लेकिन किचिन की रानी तो यहां है, यह बहुत अच्छा खाना बनाती है, मतलब मज़ा आ जाता है, सुपर्ब खाना ओ, आप तो मुझे शर्मिंदा कर रहे हैं हमारे पास फोर्क और नाइफ तो ने है, लेकिन मैं इसे अपने हाथों से खाना चाहूँगा क्योंकि अब मैं इंतजार नहीं कर सकता ओ, जान, यह क्या कर रहे हो, तुम हाथ से खाना खा रहे हो? क्या ये अपने घर में बना सकती हैं जो मैं लाई हूँ मुझे अच्छा लगा अगर मुझे ये घर पे खाने में लेगा पर आपके बनायाओए खाने की बात ही कुछ और है रसिपी चाहे कितनी भी सेम हो सबके अलग-अलग परीके होते बनाने के पर आपकी दुनिया की बेस्ट प्रसिपी आई मस्ट प्रसिपी अरे ठकने की कोई बात नहीं है तुम जाकर खाना बनाओ उस से अच्छा तो मैं यहाँ खाना बना बनाया ले आओंगी जो पसंद है वो ले आओंगी तुम भी खाना चाहोगी नहीं, नहीं, थांक्यू सो मच, वो क्या है ना अज शाम को हम दोनों की वरक्शॉप है, तो अगर मैं अभी खाना खाऊंगी, तो मेरा पेट में तर जान, तो खाना चाहेंगे, तुम्हें भी खाना-खाना चाहिए, कित्नी दुबली हो, आँखों में भी रोश्नी नहीं है, स्किन भी कैसी हो गई है और बालों में भी कोई जान नहीं लग रही है तुम्हें ये खाना खाना चाहिए घर का बना जरूर जरूर आप ने चु कहा है मैं इस बारे में जरूर सोचूंगी पर मुझे अभी चलना होगा, मुझे बहुत सारे काम है जान मैं तुमसे बाद में मिलती हूँ, ठीक है? सी यू मिस्स मेवकी बे, आप से मिलकर बहुत अच्छा लगा सी यू, बाई वाबा मिस्स मेवकी बे, आप यहाँ सानम से मिलने आई है पर आप तो जानती है कि वो यहाँ है नहीं है न? देखो, यह पॉमनन नहीं हो सकता, सैनम इस जगे के लिए बनी है तो महारा इस बारे में क्या कहना है? हाँ, मैं भी अग्री करता हूँ वो यहीं के लिए बेस्ट है पर वो नहीं चाहती कि हम दोनों यहाँ एक ही जगे पर काम करें बट अब टेंशन नहीं में जा रहा हूँ यहाँ से मत जाओ यह जगे तुम्हारे लिए पॉफेक्ट है देखो जान, मैं एक पड़ी लिखी औरत नहीं पर मेरा तजूर्बा काफी है दुनिया में कोई भी चके जो तुम्हें सूट करें मिलनी मुश्किल है एक बहतर इंसान होना भी बहुत मुश्किल होता है यह सारी बाते जब हम यंग होते हैं न तब समझ में नहीं आती है अगर तुम्हें कोई ऐसा रास्ता मिलता है जहां तुम्हें अच्छा लगता है तो उसे छोड़ कर भागना बेवकूफी है चलो मान लेते हैं कि तुमने कोई रास्ता अपनाया लेकिन ज़रूरी नहीं कि वो तुम्हें सूट करेगा रास्ते कभी खत्म नहीं होते पर हम सफर अच्छा हो तो अच्छा लगता है सभी बात है बड़े हमेशा अच्छा सोजाव देते हैं थैंक यू वरे मच अब मैं चलती हूँ बिटा मिस्स मेव की बेव वेलकम थैंक यू अब मैं चलती हूँ आप मुझे रही है जान तुमने मुझे बताया क्यू नहीं की मिस्स मेव की बेव यहां आई हूँ है मैं उनसे मिलने के लिए आजाती आप और ये खास स्टाफ्ट क्रेप लीव्स तुम्हें बता है पहले मैं इने खाने से भी इंकार करती थी लेकिन अब मैं इनकी एदिक्ट हो गई हूँ खाये, खाये, मजे लीजिये डिलिशिस, बहुत अच्छे है बहुत ब्लेस और आप तो ये स्टाफ्ट लीव्स भी सानिम के जाद खो जाएंगे मुझे बहुत बुरा लग रहा है नहीं नहीं, यहां से कोई नहीं जाएगा, सब यहीं पर रहेंगे मैंने सही कहाना, जान ठीक है, मैं चलती हूँ ओके, have a nice day Mrs. Mevkibe Thank you very much for everything कोई बात नहीं Good-bye, बिक्टा क्या मैंने कुछ गलत कह दिया मैंने क्या कहा है, जान नए, नए, आप इतना गलत कैसे कह सकती हो Impossible हाँ नए, वही नहीं सकता, मजा कर एमरे से मिलता हूँ उस बॉक्स में क्या है और क्या वो तुम्हारी काउं से आया है आकर तुम्हारा काउ है कहाँ यह इंपोर्टन नहीं है, सनेम यह बॉक्स जादा इंपोर्टन है, ओके यह तो बताओ उसके अंदर क्या है एक शादी का जोड़ा और मेरे लिए डाक सूट तुम लोग तालियां क्यों बजा रहे हो, अब मैं क्या करूंगा बताओ मेरी दादे ने मुझसे कहा है कि मुझे जल से जल शादी करनी चाहिए इससे पहले कि वो मर जाए, क्या करूं मैं यह तो काफी सीरिस थ्रेट है, जेजे हाँ, सीरिस थ्रेट है, मुझे पता नहीं, अब मैं क्या करूंगा तुम आयान से प्यार करते हो, तो उससे शादी कर लो, हाँ, शादी कर लो, और क्या तो अच्छा शादी करनो, ऐसा कह रही है आप, यह इतना आसान नहीं है हाँ, यह इतना आसान नहीं है, जेजे, मैं जानती हूँ बिर्कुल आसान नहीं है जैसे कि एक दिन सुबह जब आप उठते हो तो आपको वो आदमी नजरा आता है वो आदमे जिनसे तुमने शादी की है तुम टॉयलेट जातेओं और कोई तुमारा टॉयलेट का दर्रवाजा ठक ठक करता है हाउ वही इन्सान तुम्हारे साथ सालो साल रहता है जैसे कि तुम्हें एक रात अचानक केचिन से आवाज आती है चुआ, चुआ, क्या वो चुआ होगा है और वहाँ फ्रिज के पास कोई है और उस फ्रिज की लाइड उस चेहरे पर रिफ्लेक्ट कर रही है जैसे कि वो एक सिरेड किलर है वो अच्छान है, आय हान हाँ, इसे तुम ने शादी की है ऑफ कोर्स आय हान, नहीं होगी वो आय हान और फिर कोई और तुम किसी एक के साथ सालों तक कैसे रह सकते हो तुम्हारा इरादा बदर गया तो तू लोग तुम भी स्ट्रेस्ट आउट हो, समझ सकता हूँ लैला, तुम्हारे दिमाग में कई सवाल होंगे, मुझे नहीं पता फिलाल क्या करना चाहिए, शाइद मुझे आहान को प्रपोस करना चाहिए फिर हमारे शादी के पोस्टर्स होंगे, वो जो नॉर्मल होते हैं न, तालाप के पास या शादी के कपड़ों में कुछ पोटोस लेंगे, मैं इस तरह से उसे प्रपोस करूँगा, हमारे पास इंविटेशन कार्ड्स होंगे, गेस्ट होंगे, वेडिंग केक होगा, बहुत स तुम समझ रही हो न, तुम्हे खुद को मेरी जगा पर रख कर सोचना चाहिए, जरा सोचो, सोचो तरह, अच्छा, आप चिलाओ मत तुम, ओके, इसे थंडे दिमाग से सोचो, जैसे कि तुम आयहान के पास जाते हो, और तुम जो कुछ भी सोच रहे हो, उसे बता दो, और पूछो क्या हम रिंग खरीच सते हैं, मुझे लगता है, यह से रहेगा, मेरे नानी ने सब को चरेंज करके रखा है, जिक है, अगर तुम उसे सच्चाई बताते हो, तो आगरी, थेंक्यू सने, थेंक्यू सो मच, ओके, अग्राशलेशन, आ मुझे भी खुद को कॉंग्रे अगरी, है, यह अगरी, लुचिल्य करना चाहिए, मिस्टरें, ब्रावो, मेरी आइडियाजी सब से बहतर होती हैं हमेशा किते हैं।